किसी भी मोटर को चालू करने के लिए और उसको बन करने के लिए हम पुस बटन का इस्तमाल करते हैं अब यदि आपको इसी मोटर को डिजिटल टाइमर के द्वारा भी कंट्रोल करना है तो किस प्रकास से हम डिजिटल टाइमर का कनेक्सन करेंगे उसी के बारे में हम इस वीडियो के माध्याम से सीखने वाले हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जो भी हमारा मोटर होता है उस मोटर को चालू और बन करने के लिए हम कॉंटेक्टर का इस्तमाल करते हैं अब यहां पे जो हमारा मोटर है इस मोटर के प्रोटेक्शन के लिए हम यहां पे एक ओवलोड रिले का इस्तमाल कर रहे हैं इस ओवलोड रिले को ले जाके हमने कॉंटेक्टर के साथ में कनेक्ट कर दिये हैं अब यहां पे जो हमारा मोटर है इस मोटर को चालू करने के लिए और बन करने के लिए हमें कंट्रोल वाइरिंग करना पड़ेगा और कंट्रोल वाइरिंग में सबसे पहले हम यहां पे एक टू पोल का MCB इस्तमाल करेंगे ये जो हमारा टूपोल का MCB होगा ये होगा हमारा कंट्रोल MCB अब यदि आपको मोटर को किसी पर्टिकुलर टाइम पे चालू और बन करना है तो उसके लिए आपको टाइमर का इस्तमाल करना पड़ेगा आप चाहे तो कोई भी टाइमर का इस्तमाल कर सकती हो यदि आपको टाइम को अलग-अलग सेट करना है यानि कि प्रोग्राम करना है तो आपको डिजिटल टाइमर का इस्तमाल करना पड़ता है ये डिजिटल टाइमर है ये जो मेरे पास में टाइमर है इस टाइमर को CNC कंपनी के द्वारा बनाए गया है और इस timer का model number आप यहाँ पे देख सकते हो अब इस timer का जो specification है उसका detail में यहाँ पे लिख देता हूँ अब यहाँ पे हम बात करें कि इस timer में हम total कितना programming कर सकते हैं तो इसमें आप total 16 programming कर सकते हो यानि कि आप एक दिन में 16 times motor को चालू और बंग कर सकते हो इसके बाद आपको यहाँ पे एक manual बटन भी मिल जाएगा जिसके दोड़ा आप directly load को चालू और बंग कर सकते हो अब हम control wiring करना start करते हैं तो control wiring करने के लिए सबसे पहले हम इस MCB के output terminal पे दो wire को connect कर देंगे यानि कि face supply और neutral supply के लिए हमने दो wire को connect कर दिए अब इस wire से जो हमें power supply मिलेगा उस power supply को ले जाके जो हमारा digital timer है इस digital timer का जो coil वाला terminal होता है उन दो terminal पे इन दोनों wire को connect करना होगा तो इसका terminal यहाँ पे 1 और 2 है तो इन दो terminal पे मैंने इन दोनों wire को ले जाके connect कर दिया आप इस circuit diagram में भी देख सकते हो तो कि जो हमारा face supply है face supply को हमने ले जाके directly timer को face supply दे दिये और neutral power supply को भी ले जाके timer के साथ में connection किया गया है यानि कि timer को operate करने के लिए हमने power supply directly connect कर दिये हैं इसके बाद यहाँ पे जो हमारा face supply है इस face supply से एक power supply overload relay के NC contact में जाना चाहिए तो हम क्या करेंगे यह जो हमारा face वाला टर्मिनल है इस टर्मिनल पे एक वार को connect करेंगे और इस वार के दूसरे सीरे को ले जाके overload relay का जो 95 नंबर का terminal है एक बार देख लिजिए यह 95 नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल पे हमने face supply को connect कर दिये अब इसके बाद यदि आप circuit diagram को देखोगे तो इसमें आप पाऊगे कि जो हमारा overload relay है इससे जो output power supply जाएगा वो चला जाएगा stop push button में तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा जो भी हमारा push button है उस push button में जो stop वाला NC contact होता है यह हमारा red वाला push button है यह push button हमारा NC contact होता है आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा भी हुआ है तो इस NC contact को हमें power supply overload relay से ले जाके connect करना है तो मैंने यहाँ पे already इन दोनो push button के साथ चार wire को connect करके रखा हूँ जिससे कि हमारा time save हो सके तो यह जो मेरा stop push button वाला element है इस element के साथ में जो wire connect है यह वाला wire मेरा connect है तो इन दोनों wire में से कोई भी एक wire को में ले जाके मेरा जो overload relay का NC contact है इस NC contact के साथ इस wire को connect कर दूँगा तो अभी हमने क्या किये यह जो overload relay है इस से power supply हमने stop push button में connect कर दिये अब इस stop push button का जो output terminal है इस terminal से जो power supply जाएगा वो power supply हमें इस wire में मिलेगा अब इस wire को हमें कहां कनाय करना है इसको भी हम समझ लेते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हो इस circuit diagram में बताया गया है कि stop push button से power supply हमारे selector switch में जाना चाहिए तो हमें यहां पे एक selector switch का इस्तमाल करना होगा इस selector switch में आपको बहुत सारे terminal मिलेगा इन terminal का पहचान करने के लिए आपको एक simple तरीका इस्तमाल करना है आपको क्या करना होगा सबसे पहले तो off condition में रख दीजिए यानि कि यदि आप zero position select करोगे तो उस condition में आपको किसी भी डो टर्मिनल पे continuity मिलेगा यहां पे जो मेरा एक नंबर और टी नंबर का टर्मिनल है यह common टर्मिनल है यानि कि इस पे हमें incoming power supply देना होगा उसके बाद यहां पे जो मेरा एक नंबर का position है यानि कि ये वाला जो point है इस point पे यदि मैं select करता हूँ तो इस condition में मुझे power supply दो नंबर के टर्मिनल सोड़ी ये वाला दो नंबर का टर्मिनल है इस terminal पे मुझे power supply मिलेगा इसके बाद यदि मैं इस selector switch को दो नंबर के position पे select करूँ तो इस condition में मुझे output power supply चार नंबर के point पे मिलेगा same to same यहाँ पे दो और contact है इन दोनों contact का भी same working होगा यानि की 5 और 7 नंबर common टर्मिनल है इसी प्रकास से 9 और 11 common टर्मिनल है अब इसका जो output है आपको यहाँ पे 6 और 8 में मिलेगा और 10 और 12 में मिलेगा तो हमें यहाँ पे केवल एक contact का अवसकता है तो हम यहाँ पे एक और 10 को common के जैसे इस्तमाल करेंगे दो नंबर टर्मिनल हमारा एक नंबर position के लिए है और 4 नंबर टर्मिनल हमारा दो नंबर के position के लिए है तो जैसे कि मैंने बताया कि इस wire से जो output power supply जाएगा उस output power supply को ल तीन नंबर हमारा को common टर्मिनल है अब हमें क्या करना होगा यह जो हमारा selector switch है इस selector switch को जब हम एक नंबर position पे select करते हैं यानि कि जब हम इस selector switch को इस position पे select करेंगे तब उस condition में जो हमारा push button होगा इस push button के द्वारा हमें motor को चालू करना है तो इसके लिए हमें wiring करना जब हम circuit diagram में देखेंगे तो हम यहाँ पर पाएंगे कि जो हमारा selector switch है, selector switch का जो local position है, यानि कि एक number जो position है, उस position से जो power supply जाएगा, वो जाएगा start push button में, और वहाँ से power supply डारेक्ट चला जाएगा हमारे contactor के coil में, यानि कि A1 terminal पे, तो जैसे कि आप देख सकते हो, यह जो और जो हमारा selector switch है, इस selector switch का जो एक number position वाली terminal है, यानि कि ये जो दो number का point है, इस point के साथ हम इस wire को ले जाके connect कर देंगे, अब इसी push button का जो दूसरा wire है, यानि कि ये वाला wire जो बच गया, इस wire से power supply हमें ले जाके, इस contactor को on करने के लिए power supply देना है, तो इस contactor का जो A1 terminal होता है, जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर A1 लिखा हुआ है, ठीके, यहाँ पर A1 terminal है, तो इस terminal के साथ मैं इस wire को ले जाके connect कर दूँगा, अब इस circuit diagram को जब आप देखोगे, तो आपको यहाँ पे एक चीज और मिलेगा, कि ये जो हमारा contactor है, इस contactor का जो एनो contactor क को प्रेस करके इसको release भी कर दे, तो उस समय हमें contactor को on रखना है, तो उसके लिए हमें holding circuit बनाना होगा, और holding circuit बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, जो हमारा selector switch का एक number position वाली terminal है, उस terminal से एक wire को ले जाके, एनो contactor को input power supply देना है, इसके बाद इसके output terminal से एक wire को ले जाके contactor के A1 terminal पे power supply को connect करना है, तो यहां पर मैं एक wire का इस्तमाल करूँगा, इस wire के एक सीरे को ले जाके, मेरा selector switch है, इस selector switch के एक number position वाले terminal के साथ इसको connect कर दूँगा, अब इस तरे जो power supply आएगा, इसको हमें ले जाके, जो हमारा contactor है, उस contactor का, जो एनो contact को input power supply दे इस तरे जो आउपूट टर्मिनल है, इस तर्मिनल के साथ हम एक और wire को connect करेंगे, और इस wire का जो दूसरा सीरा है, इसको ले जाके, जो हमारा A1 terminal है, contactor का, उस तर्मिनल के साथ हम इस wire को connect कर देंगे, अब इस contactor को हमें neutral power supply भी provide करना होगा, तो हम क्या करेंगे, यह जो हमा भी neutral power supply provide कर देंगे, कुछ इस प्रकार से, इतना connection करने के बाद, यदि मैं यहाँ पे MCB को on कर देता हूँ, उसके बाद यह जो start push button इसको मैं प्रेस करूँ, तो आप देख सकते हो, मेरा contactor on हो चुका है, और stop push button को प्रेस करने के बाद, contactor off हो गया, आप देखिए, contactor on, contactor off ओके तो यह जो हमारा push button है, इस push button के द्वारा हम contactor को चालू बन कर पा रहे हैं, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, कि यह जो हमारा timer है, इस timer के द्वारा भी हमें इस contactor को चालू करना है, अब इस timer का connection करने के लिए केवल दो चीजे आपको करना पड़ता है, सबसे पहले त यहाँ पे जो हमारा timer है, इसका जो output terminal है, तीन, चार, पाँच, इन तीनों में से हमें केवल एनों contact का इस्तामाल करना है, तो यहाँ पे जो चार नंबर का point है, वो हमारा common terminal होता है, पाँच, एनों और तीन, एनसी कोंटेक होता है, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि च दो number position पे select करते हैं, यानि कि इस selector switch को जब हम दो number position पे select करेंगे, उसके बाद ही हमारा जो timer है, इस timer का common terminal है, उस common terminal पे power supply जाएगा, तो इस timer का common terminal है, उस terminal पे मैं एक wire को ले जाके connect कर दूँगा, और उसी wire का जो दूसा सीरा होगा, उसको ले जाके हमें, हमारा जो selector switch है, इस selector switch का जो दो number position वाली terminal है, यानि कि चार number का जो point है, उस point के साथ हम इस wire को connect कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा power supply इस timer में चला गया, अब इस timer का जो no contact है, उस no contact के साथ हम एक और wire को connect करेंगे, और इस wire का जो दूसरा सीरा होगा, इसको ले जाके हमें contactor का जो A1 terminal है, उस terminal के साथ ही connect करना होगा, क्योंकि इस से जो power supply जाएगा, वो power supply जाएगा हमारे contactor को on करने के लिए, ओके तो फूरा connection complete हो चुका है, मैंने यहाँ पे इस fan को इस contactor के साथ connect कर दिया, और इस push button का cover को भी लगा दिया हूँ, इतना करने के बाद यह जो हमारा timer है, इस timer में हमें time को भी set करना हुगा, कि कितने बज़े हमें इस fan को चालू करना है, और कितने बज़े fan को off करना है, इस timer का programming किस प्रकास से करते हैं, उसका एक video already मैं बना चुका हूँ, तो उस video का link में description में provide कर दूँगा, वहाँ पे आप click करके उस video को देख लीजिएगा, ओके, तो सबसे पहले मैं इस mcb को on कर देता हूँ, mcb को on करने के बाद ये जो मेरा selector switch है, इस selector switch को off position पे रख देता हूँ, off position पे रखने के बाद यदि मैं start push button को press करूँ, तो हमारा contactor on नहीं होगा, क्योंकि ये selector switch अभी output power supply को generate नहीं कर रहा है, अब यदि मैं इस selector switch को एक number position पे select कर है, अब इसको बंद करने के लिए हम stop push button को press करेंगे, तो हमारा जो motor होगा, motor हमारा बंद हो जाएगा, ओके, तो इतना आपको समझ में आ गया होगा, कि हम push button के द्वारा किस प्रकास से चालू करेंगे, और किस प्रकास से इसको off करेंगे, ओके दोस्तों, अब यदि आपको इस motor को timer के द्वारा operate करवाना है, तो इसके लिए आपको इस selector switch को दो number position पे select करना है, यानि कि इस position पे selection करने के बाद ही आपके timer के द्वारा हमारा motor on होगा, यदि आप zero position पे select करके रखोगे, या फिर one number position पे select करके रखोगे, तो हमारा timer के द्वारा motor on नहीं होगा, ओके, तो यहाँ पे हमने दो number position पे select कर दिये तो अब जो हमारा timer है इस timer में जो time set किया जाएगा उस time के अनुसर हमारा motor on हो जाएगा चलिए एक time को हम set कर देते हैं अभी यहाँ पे आप देख सकते हो time होड़ा है 18 बचके 52 मिनट तो मैं यहाँ पे एक programming set कर देता हूँ on करने के लिए तो हमें यहाँ पे hour set करना है 18 बचके यानि कि 18 hour तो मैं यहाँ पे 18 select कर देता हूँ 18 select करने के बाद मिनट को हमें set करना है तो मिनट वाले बटन को प्रेस करेंगे यहाँ पे होड़ा तब 52 तो हमें 53 पे on करना होगा मैं यहाँ पे 53 सेट कर देता हूँ मैंने 53 सेट कर दिया on करने के लिए दुबारा program बटन को प्रेस करूँगा तो off करने का programming आ जाएगा तो मैं यहाँ पे Black खूरD 54 होते ही फैंट जो है वो आटामेटीकली हो जाएगा आप सकते हो आउप уч करके रखा तो आपको पयो सब्सक्राइब की Chemikine iam waited 2 2 25 सब्सक्राइब मऍवμέर hiç ανाटोमेटेकली ओक होगे सब्सक्राइब तो जैसे की आप ने देखा चैसे 18 Finished onboard मिन्यट हुआ तुरंटरी हमारा या लोगे हमारा रामारा क्परा Fen कंट्रोल हो रहा है ऑके दोस्तो तो दोस्तो मैं उमीड करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसन आया होगा यदि आपको ये वीडियो पसन आया हो तो इस वीडियो पे like, share और comment कर दिजीदा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किये तो subscribe कर लिजेगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद